बिल्कुल 175 पार यहाँ पर सीटें जीतने का दावा कांग्रेस की तरफ से किया जा रहा है, तो छत्तीसगढ़ में पैंसठ पार यहाँ पर सीटें जीतने के दावा कांग्रेस करती हुई नजर आ रही है।
या फिर किसी तरह की बगावत की सूचना है।
जुल्फिकार, लगातार हलचल पर नजर।
बिल्कुल, छत्तीसगढ़ में कांग्रेस के अपने दावे हैं और 75 प्लस का छत्तीसगढ़ में नारा दिया गया है, क्योंकि पिछली बार ही कांग्रेस के पास इकहत्तर सीटें थीं और अब पहली लिस्ट आ चुकी है जिसमें तीस प्रत्याशियों के नामों की घोषणा कर दी गई है और जिनको प्रत्याशियों को टिकट मिली है उनके इधर उत्साह का माहौल है। और मैं इस वक्त मौजूद हूँ छत्तीसगढ़ शासन के मंत्री रुद्र गुरु के आवास में, तो यहाँ पे बहुत सारे लोग हैं, तो कुछ लोगों से बात करने की कोशिश करेंगे। तो सबसे पहले मैं बात करने की कोशिश करता हूँ जो फर्स्ट टाइम वोटर आए हैं, समर्थक हैं। क्या नाम है आपका? पहली बार वोट करेंगे?
जी हाँ।
तो यहाँ किससे मिलने आए हो?
हमारे नवागढ़ जो विधायक के प्रत्याशी बने हैं कांग्रेस पार्टी से गुरु रुद्र कुमार जी, उनसे मिलने के लिए आए हैं।
अच्छा, पहले से पता था क्या कि इनको वहाँ से प्रत्याशी बनाया जा रहा है? कब आए यहाँ पे?
अभी आज आए हैं, पहले से तो पता नहीं था, बट हम लोग जाने कि गुरु रुद्र कुमार जी को नवागढ़ से प्रत्याशी बनाया जाए तो उत्साह के साथ लोग आए हैं। और मैं फर्स्ट बार वोटिंग कर रही हूँ मैं, तो काफ़ी उत्साह है।
क्या देख रहे हैं, मतलब कैसी सरकार होनी चाहिए? फर्स्ट टाइम वोट कर रहे हैं, युवा क्या सोच रहा है, आपको क्या लगता है क्या क्या चीज़ें सरकार के द्वारा होनी चाहिए? रोजगार मुद्दा है, महिलाओं को भी रोजगार, महिलाएं सुरक्षा, ऐसा है?
जी हाँ, हमें आशा है कि हमारे नवागढ़ में रुद्र कुमार जी के आने से और कांग्रेस पार्टी के छत्तीसगढ़ में आने से काफ़ी सारे योजनाएं जो सफल बनेंगी, महिलाओं को खास तौर पर बहुत सारी सुविधाओं का लाभ मिलेगा। जैसे कि
अभी क्या योजनाएं चल रही हैं, कुछ पता है?
अभी की योजनाएं, अभी की योजनाएं के बारे में मैं ज़्यादा कुछ नहीं बता पाऊँगी, तो बस यही सर छोड़ा।
क्या नाम है आपका?
लक्ष्मी साहू।
तो आ, क्या करते हैं आप?
Final, BA final.
BA final है। तो ये आपका ही पहला पहली बार वोट कर रहे हैं?
Yes. हाँ, फर्स्ट बार है, लेकिन अभी वोटिंग स्टार्ट नहीं है, बट हाँ करेंगे।
मतलब इस बार तो वोट करेंगे ना? तो क्या खासकर लड़कियां क्या सोच रही हैं, किस तरीके का ट्रेंड चल रहा है लड़कियां लड़कियों को लेकर कि सरकार कैसी हो, उनका प्रत्याशी क्या हो?
अब अब उसको उतना ज़्यादा नहीं कर पाऊँगी क्योंकि मुझसे इस चीज़ में उतना ज़्यादा वो पता नहीं है, वो ज़्यादा नहीं बोल पाऊँगी।
तो यहाँ समर्थन में आए हैं कि क्या?
ऐसे ही हम लोग समर्थन में आए हैं, बट उसको हम देखे भी नहीं थे, जाने भी थे, तो उसको शुभकामनाएं देने आए हैं क्योंकि वो हमारे नवगढ़ विधायक बनने वाले हैं, उसमें प्रत्याशी बन चुके हैं, तो उसको शुभकामनाएं देने आए बस।
ये फर्स्ट टाइम वोटर हैं जो समर्थन में आए हुए हैं, नवागढ़ से आए हुए हैं और पहली बार वोट करेंगे। तो युवाओं की अपनी अपनी सोच है और भी समर्थक हैं। क्या नाम है आपका?
जी, मेरा नाम लाला भारती है। और
अभी मौजूदा विधायक कौन था नवागढ़ से?
गुरुदयाल सिंह बंजारे।
तो आप उनके समर्थन में थे?
समर्थन में हम कांग्रेस पार्टी के थे, हमारा विधायक थे और अभी हमारे धर्मगुरु <clears throat> परम पूज्य रुद्र कुमार जी कांग्रेस पार्टी टिकट दे है और समर्थन में।
क्या नाम है आपका?
राम अवतार निषाद।
अच्छा राम अवतार जी, कुछ दिन पहले जो है बड़ी संख्या में लोग नवागढ़ से आए थे कि जो मौजूदा विधायक हैं उनको ही टिकट दी जाए, कोई बाहरी ना हो। अब वो सब जो है यहाँ नज़र आ रहे हैं, क्या उनमें आप भी थे?
मैं भी थे।
अच्छा, आप भी आए थे कि आ,
नहीं, गुरु के विरोध के विरोध के मैं नहीं आए थे सर वहाँ।
विरोध के बाद।
बहुत सारे लोग तो आए थे, आप अभी बोल रहे हैं आए थे।
हाँ वो आए थे, नहीं आए वो तो ऐसा बात नहीं है, लेकिन जब ले हम देखत हन आज भी और कल भी मैं जनपद सदस्य हूँ और मत्स्य महासंघ के सदस्य हूँ, छत्तीसगढ़ शासन पूरा छत्तीसगढ़ में जी।
अच्छा, ये बताइए आपका क्या नाम है?
मेरा नाम आगरदास ढेरे है।
अच्छा, क्या वजह थी आपके मौजूदा विधायक की टिकट काटने की?
वहाँ का अब वो हाई कमान नहीं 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 वो हाई कमान के ऊपर है उसको जो निष्क्रियता यदि कुछ कारणवश हाई कमान यदि कुछ उसमें कमियाँ समझे होंगे इसलिए टिकट को काटे हुए हैं।
काम नहीं करता था?
और हमारे रुद्र गुरु जी का वहाँ जाना हाई कमान का ही उद्देश्य से वहाँ पहुँचा है। हाँ।
अच्छा, रुद्र गुरु जी के बारे में कहा जाता है कि हर बार सीट बदल देते हैं।
गलत बात। एक साल से गुरुजी को मनाते आ रहे हैं नवागढ़ के कार्यकर्ता, समय समय में अलग अलग टोली बना के आते थे और गुरुजी से निवेदन करते थे, गुरुजी हमारे जो वर्तमान विधायक हैं उनके सर्वे में नाम पीछे जा रहा है, समझ सुनने में आ रहा है, आपका निवेदन है कि आप आइए। उनके पिताजी श्री विजय कुमार गुरुजी बहुत पहले से लड़ने वाले थे, तो किशन लाल कुर्रे जी ने कल निवेदन के लिए छोड़ दिया सीट, धीतलहरे जी ने बोला छोड़ दिया सीट। बड़ा विशाल खुशी है लोगों को क्षेत्र में गुरुजी के आने से। और।
अच्छा, आप में भी खुशी है
बिल्कुल बिल्कुल।
क्या?
जगत गुरु जो है, रुद्र गुरु जी जो है नवागढ़ विधानसभा क्षेत्र में जो है।
गुरु जी के बारे में कहते हैं कि वो सीट बदल देते हैं, अगर इस बार भी बदल दी तो?
नहीं नहीं नहीं, लोगों की अपेक्षाएँ थी और निश्चित रूप से जो है नवागढ़ विधानसभा में गुरु जी का जो है अनुयायी जो है अधिकांश संख्या में रहते हैं। तो ये माना जा रहा है कि गुरु जी के आने से जो है एक लहर दौड़ेगी और नवागढ़ जो है गढ़ बन के रहेगा। निश्चित रूप से गुरुदेव जो है यहाँ पे ऐतिहासिक मतों से जो है विजयी होंगे।
ये समर्थक हैं रुद्र गुरु के, और जैसा कि बातें निकल के आई क्योंकि मौजूदा विधायक की टिकट कटना और फिर मौजूदा मंत्री को वहाँ से टिकट देना, तो कई सारी राजनीतिक चर्चाएँ होती हैं। और आज जो यहाँ पे बहुत सारे लोग खड़े हैं वो समर्थन में खड़े हैं। कल यही लोग जो है, जो वर्तमान विधायक हैं उनके समर्थन में राजीव भवन पहुँचे थे कि उनकी टिकट ना काटी जाए।
बिल्कुल
तो ये समय समय का फेर होता है और जैसे ही समय बदलता है लोग भी बदल जाते हैं और समर्थक भी बदल जाते हैं। जी।
बिल्कुल, समय के साथ लोग बदलते हैं और ये फितरत मानी जाती है। ऐसे में अब तमाम तरह के यहाँ पर विचार देखने को मिल रहे हैं। खैर, जबलपुर से हमारे सहयोगी संजीव चौधरी लगातार बने हुए हैं, लोगों के बीच में हैं, क्योंकि अब यहाँ पर समर्थन में लोग दिखाई दे रहे हैं और कुछ लोग विपक्ष में दिखाई देते हैं। ऐसे में यहाँ जो लोग मौजूद हैं उनके साथ वो क्या चाहते हैं आने वाली सरकार से, ये जानने की कोशिश लगातार संजीव कर रहे हैं। संजीव, क्या क्या विचार?
आ, हमारे साथ इस समय अंकुर गुप्ता जी हैं। अंकुर गुप्ता एक व्यवसायी हैं। नई सरकार से आपके क्या एक्सपेक्टेशन है?
नमस्कार। पहले तो NDTV के सारे दर्शकों को नवरात्रों की बहुत बहुत शुभकामनाएं। ऑल the globe सभी को बहुत बहुत शुभकामनाएं। देखिए, अभी तक तो मैं जैसे अपन लास्ट पचहत्तर साल देखें, कोई भी सरकार भारत में, राज्य में, कहीं भी मध्य वर्ग के लिए राज्य सरकारें नहीं बनी हैं। कभी भी मध्य वर्ग को कोई फ़ायदा नहीं मिला आज तक कोई सरकार से। हम हमेशा टैक्स पेयर हैं, हम जीएसटी के रूप में भी दे रहे हैं, इनकम टैक्स के रूप में भी दे रहे हैं और टोल भी हम ही दे रहे हैं। मतलब मैक्सिमम टैक्स तो हम ही रिकवर करके दे रहे हैं, पर एक भी योजना ऐसी नहीं है जो मध्य वर्ग के लिए हो, मिडिल क्लास को कुछ बेनिफिट मिल रहा हो। मैक्सिमम शायद भारत भी आबादी सत्तर के परसेंट के आसपास मध्य वर्ग है, पर हमको उसका फ़ायदा नहीं मिल रहा। अब हमको अपनी आवाज़ बुलंद करनी ही पड़ेगी कि मध्य वर्ग के हिसाब से भी कोई पॉलिसी मेकिंग होना चाहिए। आप ऊपर का जो तबका है अराउंड दो परसेंट तीन परसेंट, तो वो मैक्सिमम फ़ायदा तो उठा ही लेता है सरकार की नीतियों का। नीचे के तत्व को हम मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ और राजस्थान में देख ही रहे हैं कैसा बांटा जा रहा है इस समय। तो हमको क्या मिलने वाला है मध्य वर्ग को, ये आने वाली, क्योंकि सरकार तो इन दो पार्टियों में से ही आएगी, भारतीय जनता पार्टी या कांग्रेस से। तो मेरा तो मेन सबसे डिमांड ही है कि हम मध्य वर्ग को क्या देने वाले हैं, उसकी बात बारे बोले, क्योंकि मध्य प्रदेश अभी भी अपन पूरी जीडीपी के हिसाब से देखें तो दसवें स्थान पे है भारत में। तो एक संकल्पित ये विषय भी उनको बोलना पड़ेगा कि मध्य प्रदेश को कहाँ लेके जा रहे हैं, व्यक्ति को तो लेके जा रहे हैं, हमारा प्रदेश कहाँ जाने वाला है। सबसे इंपॉर्टेंट तो ये है ना। आज तक किसी ने नहीं बोला कि मध्य प्रदेश को नंबर वन इन चार पॉलिसीज़ के कारण बनाएंगे। आज तक मध्य प्रदेश नंबर वन की बात, इंदौर नंबर वन है, पर प्रदेश दसवें, मतलब दसवें स्थान में जीडीपी पे है, बाकी चीज़ों में तो बहुत पीछे है।
अब जो आपने इतनी गहरी बात की, मध्य प्रदेश को नंबर वन बनाना है, हमारे साथ चार्टर अकाउंटेंट एसोसिएशन के चेयरमैन कमल वलेचा जी हैं। कमल जी, पूरी तरह से मध्य प्रदेश तीन लाख करोड़ के कर्जे में है। जैसे अंकुर जी बोल रहे थे कि कोई भी योजनाएं जो बनती हैं वो इस बात को ध्यान में नहीं रख के नहीं बनाई जाती कि पॉलिसी क्या है। आप इसके विशेषज्ञ हैं, बताइए कैसे सरकार सरवाइव करेगी?
सरकार तभी सर्वाइव कर सकती है यदि वो अपने अनुचित खर्चों को कम करें और जो भी गरीबों को बांट रहे हैं बहुत अच्छी बात है, पर वो उसका वास्तविक इस्तेमाल विकास कार्यों में नहीं हो पाता है। जितने भी ये कल्याणकारी योजनाएं बनती हैं उसका वास्तविक फ़ायदा आम पब्लिक तक नहीं पहुंच रहा है। शिक्षा में आप सात आठ परसेंट खर्चे कर रहे हो, पर आज आप जाओ शहर के बाहर कहीं भी, कहीं भी एक ऐसा स्कूल नहीं मिलेगा जहां गरीब बच्चे आप पढ़ सकें। इवन शहर में भी सरकारी स्कूलों की एक दो स्कूलों को छोड़ दें तो वहाँ कोई बच्चा पढ़ ही नहीं सकता है। तो जहाँ पे फंड का अनुपयोग होगा तो वो राज्य हमेशा कर्जे में ही रहेगा और कभी आगे नहीं बढ़ पाएगा। तो इसलिए शिक्षा और स्वास्थ्य पे इनको ध्यान देना होगा कि वास्तविक लाभ उसका पब्लिक को मिले, वो पै, उस पैसे का अनुचित उपयोग अधिकारी या नेता न कर पाएँ।
ये तीन लाख करोड़ का जो कर्ज खड़ा हो गया है, चाहे कांग्रेस की सरकार बने या भाजपा की, ये स्टेट का कर्ज है, कैसे इससे पार पा पाएंगे? कैसे ये कर्ज कम या ख़त्म होगा?
जहाँ तक कर्ज तो वैसे सभी राज्यों पर है और मध्य प्रदेश तो फिर भी काफ़ी राज्यों से बेहतर स्थिति में है इस मामले में। कर्ज का मुख्य कारण यही है कि एक तो जो फ्री योजनाएं दी जा रही हैं उनको वो बंद करके उसको रोजगार रोजगार उन्मुख बनाना पड़ेगा आपको, और दूसरा आपको आय के नए साधन खोजने होंगे। आप जीएसटी में जो मेजर कलेक्शन है वो केंद्र सरकार के द्वारा ही, उनकी पूरा सॉफ्टवेयर उनके द्वारा मैनेजमेंट है, तो उनके एफर्ट से आ रहा है। जो लोकल लेवल पे आप किस प्रकार जो क्षति हो रही राजस्व की, उसको आपको सुधारना पड़ेगा, तभी आप लॉस कम कर सकते हो और प्रॉफिट में आ सकते हो।
नेहा कहाँ है?
एक चीज़ और ऐड करना चाहूँगा।
एक और कुछ अंकुर जी बोलना चाह रहे थे।
नहीं, जो आपने आ, लोन के ऊपर बोला, जो मध्य प्रदेश के ऊपर लोन है, मैक्सिमम हर चीज़ सरकार का जो योजना है, हम भी जबलपुर में देख रहे हैं, ओवर बजटेड है। जो काम हज़ार में किया जा सकता है सरकार लाखों में करा रही है। सिर्फ रानीताल चौक से भी हम उसका सर्वे करा लें तो चार बार रोड डाल चुके हैं, ब्रिज बनते बनते फुटपाथ बन चुका है, वो मेरा ही पैसा है ना। आप ओवर बजटेड हो, हर चीज़ आप जो सौ का काम है एक लाख में करा रहे हो, इसीलिए अब उसमें भ्रष्टाचार हो या कोई प्लानिंग ना हो, इस कारण से है। आप जो रेवड़ी बांट रहे हैं वो तो एक अलग इशू है, वो तो आप बांट ही रहे हैं, पर आप हर काम में भारत सरकार का जो भी है ओवर बजटेड है हर चीज़। या वो खुद का पैसा लगा रहे होते तो शायद दस परसेंट में हो रहा होता, क्योंकि ये हम सबका टैक्स पेयर का है तो वो तो आप खुला छूट दो, वो तो कोई सेंसेबल नहीं है। पर एक सेंसेबल बिजनेसमैन से आप कहीं आर एन डी उसकी आप उसका एनालिसिस कराएंगे तो every project in India is over budgeted. जो उसकी एक्चुअल कॉस्ट है, इनपुट कॉस्ट है, क्योंकि भाई आज हमारे देश का आप खदन करके आयरन निकाल रहे हैं, आप सीमेंट भी यहीं से बना रहे हैं, आप ओवर बजटेड प्राइस पे सीमेंट है, लोहा है, मैं उस पर व्यवसाय करता ही हूँ। सरकार अपने इस्तेमाल में maximum thirty to forty fifty percent consumption सरकार के पास है, उसके बाद भी हम ओवर बजटेड हैं हर चीज़ में। तो हम जो, क्योंकि हमको भाई टर्नओवर दिखाना है कि हमने दस हज़ार करोड़ की रोड डाली, वो एक्चुअल में दस हज़ार करोड़ की है ही नहीं, तो हम ओवर बजटेड हैं। हम क्योंकि कोई बड़ा इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट लाने के लिए लोन बाहर मांगने लगते हैं, केंद्र का हमारे ऊपर बोझ है, वर्ल्ड बैंक का बोझ हमारे ऊपर है, हम ओवर बजट से बचना चाहिए। कुछ अर्थ बड़े अर्थशास्त्रियों को साथ साथ कैबिनेट में, जैसे ऊपर केंद्र में आदरणीय मोदी जी लाए हुए हैं, वैसे राज्य में भी करना ही चाहिए। जब आपका एक अच्छा प्लान बनेगा, जैसे महाराष्ट्र में है, उनकी एक अंदर की कमी कमेटी बनी हुई है, जो फाइनेंशियल एडवाइजरी बोर्ड होता है, वो बना है, सरकार को हर छः महीने में अपडेट करता है। वो मध्य प्रदेश में भी होना चाहिए, क्योंकि यहाँ वैसे ये राज्य वैसा है नहीं ना कि औद्योगिक राज्य बन पाया है, अभी तक नहीं बन पाया, सत्तर साल से हम कोशिश कर रहे हैं, तो हम औद्योगिक राज्य भी बने और as well as expenditure control होना ही चाहिए। जी बहुत बहुत धन्यवाद।
शर्मा जी, ये बताइए कि एक जो आप उपभोक्ता और सहकारिता आंदोलन से जुड़े हुए हैं, कहाँ चला गया इस चुनाव में? आगे सरकारों में वो सहकारिता क्यों नहीं दिखती है?
देखिए, ये आरोप लगाना हो जाएगा।
सरकार हमारी विगत अठारह वर्ष से है, अभी तक सहकारिता के चुनाव कराए नहीं गए। इससे जो सहकारिता के माध्यम से जनमुखी योजनाओं का लाभ जो गरीब किसान या गरीब मजदूर तक पहुंच सकता था वो नहीं पहुंच पा रहा। इसलिए मैं कह रहा हूं कि जो भी सरकार आ रही भारतीय जनता, अब भविष्य में सहकारिता पर फोकस करे। अभी सेंट्रल गवर्नमेंट ने किया है, माननीय अमित शाह जी को सहकारिता मंत्री बनाए। पहली बार भारत के इतिहास में सहकारिता विभाग के लिए अलग से मंत्री बनाया गया है। इसके लिए मैं माननीय नरेंद्र मोदी जी को धन्यवाद देता हूँ। किंतु अभी मैं सब भविष्य सरकार से अपेक्षा जरूर करूँगा कि सहकारिता को जनमुखी बनाए, उसके चुनाव कराएं ताकि वह जनता के प्रति जवाबदेही हो सके। और जब तक हम सारे काम सहकारिता के माध्यम से हो रहे हैं, लेकिन वो हो रहा है शासन के द्वारा, उसमें आम जनता की कोई सहभागिता नहीं है। इसलिए मेरा निवेदन है आने वाली सरकार से कि सहकारिता के क्षेत्र को बहुत ज़्यादा जागरूक करे और उसको पुनर्जीवित करे।
पंकज, छात्रों के लिए क्या देखते हो आप भविष्य? बेरोजगारी है चारों तरफ और मुझे ऐसा लगता है कि योजनाएं बहुत सी आई हैं, छात्रों में क्या क्या है?
छात्रों को उसका प्रतिफल नहीं मिल पाता साहब, वो सिर्फ कोरी घोषणाएं होती हैं, सिर्फ घोषणा कर करके छोड़ देते हैं। अभी भी हमारे यहाँ प्लेसमेंट के नाम पर पे कुछ नहीं होता, इंजीनियरिंग कॉलेजेस में, मेडिकल कॉलेज में, फार्मासिस्ट के जितने भी लोग हैं, तो इन्होंने जो महंगाई और भ्रष्टाचार की भेंट चढ़ गया है अपना मध्य प्रदेश, मतलब उसको जनता तक के या, या तो केंद्र अपनी बात नहीं पहुंचा पाता, या यहाँ पे हमारे यहाँ जो इम्प्लीमेंटेशन है उस चीज़ का, योजनाओं का क्रियान्वयन नहीं हो जाता। और सबसे बड़ी चीज़ चिकित्सा और शिक्षा और ऊर्जा, अगर इन तीन सेक्टर पे जो भी सरकार आएगी, जनता को यही चाहिए कि उसको महंगाई और भ्रष्टाचार से निजात चाहिए। तो आपका अगर ईंधन सस्ता होगा, पेट्रोल डीजल की कीमतें सस्ती होंगी, तो आपकी महंगाई अपने आप नीचे आ जाएगी। ये फ्रीबीज बांटना बंद कर देंगे तो आपकी वो बंद हो जाएगी। किंतु हमको एक बेरोजगार कौम नहीं तैयार करनी है, हमको रोजगार रोज, रोजगारोन्मुखी नवयुवक स्टूडेंट्स को अपना कैसे स्किल दिखाने का मौका मिले, क्योंकि आज गूगल में इधर उधर सारी कंपनी में जितने सीईओज हैं अपने एमपी के ही हैं, ये इंडिया के ही हैं। किंतु हम ये चाहते हैं कि अपनी जो बेरोजगारों की जो फौज है वो नहीं तैयार करनी, हमको इन लड़कों को रोजगार देने वाला बनाना चाहिए। इन स्टूडेंट्स की एनर्जी का और इनकी पावर का अपने को उपयोग करना चाहिए एक सही दिशा में। और रही बात ये जो महंगाई और भ्रष्टाचार हमारे यहाँ जो खुला खेल चल रहा है पिछले 20 सालों से, तो परिवर्तन संसार का नियम है। हम तो जो भी सरकार आएगी उससे यही चाहते हैं कि सिर्फ आप चिकित्सा और शिक्षा को मुफ्त करें, ईंधन मतलब ऊर्जा एनर्जी सेक्टर में आप बिजली के बिल्स वगैरह डाउन करें। जनता को इन तीन चीज़ों के अलावा साहब किसी चीज़ से मतलब नहीं है। ये सिर्फ फ्रीबीज बांट करके सिर्फ जनता को बेवकूफ़ बनाया जा रहा है और ये हमारा हिंदुस्तान का आदमी एक गरिमा।
बिल्कुल, तो ये तमाम उम्मीदें हैं जनता को अपने आने वाली सरकार से और शिक्षा और स्वास्थ्य पर सबसे ज्यादा फोकस करने की बात यहाँ पर लोगों द्वारा कही जा रही है। हमारे सहयोगी नीलेश लगातार रायपुर से बने हुए। नीलेश, क्योंकि अब लिस्ट आए हुए चार घंटे का समय हो चुका है, इन चार घंटों में बीजेपी की तरफ से क्या प्रतिक्रिया कुछ आई है अब तक?
देखिए, अरुण साव का बयान आया हुआ है और अरुण साव जैसा कि स्वाभाविक है कि विरोधी दल हैं तो आरोप लगाना मतलब आरोप लगेंगे ही विरोधी दल की ओर से।
हम्म।
तो अरुण साव का बयान आया है, जो प्रदेश अध्यक्ष हैं, प्रत्याशी भी हैं विधानसभा चुनाव में बीजेपी की ओर से, वो उनका कहना है कि जो टिकट दी गई है इसमें साफ हो गया है कि कांग्रेस ने बहुत ही हल्की टिकटें दी हैं, उनका ऐसा आरोप है और हमारे जो प्रत्याशी हैं वो लग, जीतेंगे हर जगह पर। और ये जी इस सीट के लिए इतना मंथन करने की क्या जरूरत थी, ये तो पहले भी घोषित की जा सकती थी। और इनका ये भी कहना है अरुण साव का कि चूंकि इतना टाइम लगाई है तो ये सीट जो घोषित हुए हैं, प्रत्याशी के नाम हुए हैं, इसके बाद सीट अप्रूवल की नौबत आएगी, कांग्रेस में विरोध होगा, ये सारे आरोप हैं अरुण साव की ओर से।
हम्म।
लेकिन अब तक चूंकि लगभग पाँच से छह घंटे हो गए हैं, नाम जो चार से पाँच घंटे हो गए हैं, इसके बावजूद अब तक कोई विरोध का स्वर कांग्रेस की ओर से अभी तक नहीं आया है।
हम्म।
हो सकता है कल या आने वाले दिनों में विरोध देखने को मिले।
बिल्कुल।
एक और चीज कहना चाहूंगा अस्मिता कि जो कांग्रेस का मंथन था उसका, उनकी जो तैयारी थी और उनके जो बार-बार उनका कहना था कि हम अपने कार्यकर्ताओं की बात सुनकर टिकट की, जब भी उनसे बात होती थी कि आप लोग इतनी देर क्यों कर रहे हैं टिकट घोषित करने में, तो उनका जवाब होता था कि हम अपने कार्यकर्ता, बूथ लेवल के जो कार्यकर्ता हैं, मंडल लेवल के जो कार्यकर्ता हैं, जिला स्तर पे जो कार्यकर्ता हैं, हम सबसे बात कर रहे हैं और उनकी राय शुमारी की जा रही है, उनकी जो राय बन रही है हम उसके पर जाएंगे और उस हिसाब से टिकट देंगे।
जी। हम्म। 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 बिल्कुल, कहीं ना कहीं इसीलिए ये ज- साफ तौर पर दिख रहा है कि रायशुमारी के बाद अगर टिकट काटा भी गया है तो इसी वजह से लोगों का विरोध भी अभी कम दिखाई दे रहा है कांग्रेस का। हालांकि अब आने वाले समय में कांग्रेस कार्यकर्ता किस तरह से विरोध करते हैं, समर्थन करते हैं, ये तो खैर आने वाले समय पर देखने वाली बात रहेगी। बहरहाल बहुत बहुत शुक्रिया संजीव, नीलेश और इजहार तमाम जानकारी देने के लिए। जुल्फिकार हमारे साथ जुड़े हुए थे, बहुत बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी देने के लिए। इसी के साथ इस बुलेटिन में फिलहाल इतना ही। खबरों के लिए देखते रहिए NDTV मध्य प्रदेश छत्तीसगढ़।